तो friends, आप अपना mini statement में अपने bank का सारा details को देख सकते हैं, आप अपने bank में कितना deposit के हैं, साथ साथ आपके account से कितना withdraw किया गया है, आप सारी details को घर बैठे देख सकते हैं, तो आज इस video में जानते हैं, online अपने mini statement को कैसे देख सकते हैं, तो चलिए, ज्यादा वक्त ना ले देख से वीडियो को start करते हैं, तो friends, सबसे पहले आप अपना you know app login कर ले, you know app login करने के बाद, आपको account पे click करना होगा, my balance वाले section में जाने के बाद, आपका account number 100 हो जाएगा, देन उसके बाद, आप अपने account पे click कर ले, account पे click करने के बाद, आपका transaction सो हो जाएगी, तो आप देख सकते हैं, तो आपके account में जितने भी transaction, green color का होगा, आपके account में deposit किया गया है, देन उसके बाद, आप नीचे rate color का देख सकते हैं, जो आपके account से bidrog किया गया है, आपको दो सेंबल दिखाई देगी, फर्स्ट पास्बुक और दूसरा Gmail ID का, तो अगर आप पास्बुक पे click करते हैं, तो आपका transaction आपके file manager में send कर दिया जाएगा, जिसे आप open कर देख सकते हैं, सेकेंट Gmail पे click करने के बाद, आपके सारे transaction को आपके Gmail account पर भेद दिया जाएगा, तो आप देख सकते हैं, email ID note registered, तो मेरे account में email ID registered नहीं है, अगर आपके account में email ID registered है, तो आपके email ID पर send कर दिया जाएगा, तो friends आपको यो वीडियो कैसा लगा, please comments में बता दें, और मेरे चैनल को subscribe कर ले, ताकि आने वाला वीडियो को notification आपको मिल सके, तो thank you so much, bye.